दोस्तों, आपने देखे होंगे किसी किसी motor में दो दो capacitor लगा होता है। अब ये जो capacitor है किस प्रकार से motor के साथ में कनेक्ट है और ये जो हमारा motor है इसको यदि हमें रन कराना हो तो किस प्रकार से power supply को कनेक्ट करेंगे, इसी के बारे में हम इस वीडियो के माध्यम से सीखने वाले हैं। दोस्तों, यदि आपको कभी किसी motor के साथ में capacitor कनेक्ट हुआ मिल जाए तो आप वहाँ पे ये समझ लीजिएगा कि आपका जो motor है वो सिंगल फेज का motor है। थ्री phase motor के साथ में हम कोई भी capacitor को कनेक्ट नहीं करते हैं। जैसे कि आपको मालूम है, जो भी हमारा motor होता है इस motor को रन कराने के लिए हम winding करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास में winding है। अब यदि हम डायरेक्टली इसमें सिंगल फेज का power supply कनेक्ट कर देते हैं तो जो हमारा motor होगा वो रन नहीं करेगा, क्योंकि किसी भी motor को रन करवाने के लिए उसमें starting torque चाहिए, यानी कि उस motor के winding में दो अलग-अलग फ्लक्स बनना चाहिए जिसके द्वारा रोटेटिंग magnetic field जनरेट हो सके। तो यहाँ पे हमारे पास में केवल सिंगल फेज का winding है, तो हम इसके द्वारा किसी motor को रन नहीं करा सकते। हाँ, यदि आप यहाँ पे इस motor के रोटर को आप रोटेट करते हो, उसके बाद power supply को देते हो तो आपका motor रन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे हमें motor को ऑटोमेटिकली स्टार्ट करना है, हमें रोटर को घुमाना नहीं है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए motor के अंदर में एक और winding किया जाता है। अब ये जो हमारा मेन winding है इसको हम कहते हैं running winding. इसके बाद ये जो सेकंड winding है इसको हम कहेंगे starting winding. अब ये जो हमारा motor था, इस motor के अंदर में हमने दो winding कर दिए, लेकिन यदि आप यहाँ पे सिंगल फेज का power supply इस्तेमाल करोगे तब भी आपका जो motor होगा ऑटोमेटिकली रन नहीं होगा, क्योंकि जो magnetic field जनरेट होगा वो सेम टू सेम होगा। हमें चाहिए यहाँ पे दो अलग-अलग टाइप के magnetic field. तो दो अलग टाइप के magnetic field को जनरेट करवाने के लिए आपको यहाँ पे capacitor इस्तेमाल करना पड़ेगा। यदि आपके motor का रेटिंग कम है, यानी कि एक हॉर्स पावर तक का motor है, तो उस कंडीशन में केवल एक capacitor का इस्तेमाल करके हम motor को सेल्फ स्टार्ट करवा सकते हैं। लेकिन यदि आपके motor के साथ में लोड कनेक्ट रहेगा और उस कंडीशन में motor को चालू करना चाहती है तो उसके लिए चाहिए आपको हैवी पावर, यानी कि हैवी starting torque. तो इसके लिए हम दो capacitor का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, ये जो हमारा starting capacitor है इसका इस्तेमाल हम केवल motor को स्टार्ट करने के समय इस्तेमाल करने वाले हैं, यानी कि जैसे ही हमारा motor स्टार्ट हो जाएगा ये जो हमारा starting capacitor है वो बाईपास हो जाना चाहिए। तो इस starting capacitor को बाईपास करने के लिए हम यहाँ पे एक सेंट्रीफ्यूगल स्विच का इस्तेमाल करेंगे। ये जो हमारा सेंट्रीफ्यूगल स्विच होता है ये हमारे इस रोटर के साथ में कनेक्ट होता है, यानी कि रोटर के साथ में कनेक्ट होगा। आप उसका पिक्चर भी देख सकते हो। ये हमारा सेंट्रीफ्यूगल स्विच है जो कि रोटर के साथ में कनेक्ट होता है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो हमारा motor है वो सिंगल फेज का motor है, तो हम यहाँ पे प्लग टॉप का इस्तेमाल करेंगे इस motor को चालू करने के लिए, ठीक है। अब ये जो हमारा capacitor है किस प्रकार से winding के साथ में कनेक्ट होगा उसको समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले क्या करना होता है कि ये जो हमारा running winding है और जो starting winding है, इन दोनों के एक एक सिरे को आपस में कनेक्ट कर देना है कुछ इस प्रकार से। इन दोनों को शॉर्ट करने के बाद इसी पॉइंट से एक वायर को कनेक्ट करके बाहर लेके आ जाइएगा। तो आप देख सकते हो कि जो हमारा winding है, इस winding से हमें तीन वायर मिल रहा है। एक ये हो गया, एक ये वाला और एक ये वाला, यानी कि तीन सिरा हमें मिल गया connection करने के लिए। अब ये जो running winding है, इसका जो सेकेंड सिरा है, इस सिरे को ले जाके हम running capacitor के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि एक capacitor के वायर के साथ में इसको कनेक्ट कर देंगे। अब इस capacitor का जो दूसरा सिरा है, इस सिरे को ले जाके हम starting winding का जो दूसरा सिरा है, इस सिरे के साथ कनेक्ट कर देंगे। कुछ इस प्रकार से हमारा connection हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना होता है कि ये जो हमारा प्लग टॉप है, यानी कि जो हमारा पावर सोर्स होगा, उसका जो न्यूट्रल power supply होगा उसको लाके इस वायर के साथ में कनेक्ट करना है। ये जो हमारा वायर होगा ये हमारा हो जाएगा कॉमन वायर। तो हमारा जो न्यूट्रल power supply है इसको लाके हम कॉमन वायर के साथ में कनेक्ट कर देंगे। इसके बाद जो हमारा फेज सप्लाई होगा, फेज सप्लाई से एक वायर को ले जाके जो आपका running winding है, इस running winding का जो एक सिरा है, इस सिरे के साथ आप फेज सप्लाई को कनेक्ट कर दीजिएगा। तो हमने यहाँ से एक वायर को ले जाके इस वाले टर्मिनल पे इसको कनेक्ट कर दिए, यानी कि running winding को हमने डायरेक्ट फेज सप्लाई दे दिए। तो यहाँ पे हमारा केवल एक capacitor कनेक्ट हो चुका है। तो अभी जो आप connection देख रहे हो, इस connection का उपयोग हम छोटे motor में करते हैं जहाँ पे केवल एक capacitor इस्तेमाल किया जाता है। अब यदि हमें starting torque ज़्यादा चाहिए तो हमें एक और capacitor को कनेक्ट करना पड़ता है। जो हमारा starting capacitor होगा वो starting के समय ही वर्क करेगा, उसके बाद यह बाईपास हो जाएगा। तो इस capacitor को कनेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा फेज सप्लाई आया है, इसी फेज सप्लाई से एक वायर को ले जाके इस starting capacitor को हम इनपुट power supply दे देंगे। हमने यहाँ पे इनपुट power supply दे दी है। अब इस capacitor से जो power supply निकलेगा इसको ले जाके हम सेंट्रीफ्यूगल स्विच के साथ में कनेक्ट कर देते हैं। तो हमने यहाँ पे इसको कनेक्ट कर दिए। अब ये जो हमारा सेंट्रीफ्यूगल स्विच है इसको हम क्लच भी कहते हैं। तो इस क्लच का जो एक सिरा है, इस सिरे से एक वायर को कनेक्ट करके हम इसको ले जाके क्या करेंगे, starting winding के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो दोस्तों सिंगल फेज का जो हमारा motor है, इस motor का connection कंप्लीट हो गया। अब ये जो हमारा सिंगल फेज का motor है ये किस प्रकार से वर्क करेगा समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो हमारा प्लग टॉप है, इस प्लग टॉप को जब हम power supply के साथ कनेक्ट करके power supply को ऑन करेंगे तो होगा क्या, ये जो हमारा running winding है इसको डायरेक्ट power supply मिल जा रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ से फेज सप्लाई और यहाँ से न्यूट्रल power supply इसको मिल रहा है, ठीक है। तो इसके द्वारा एक magnetic field जनरेट होगा।
साथ ही साथ में आप देख सकते हो जो हमारा starting winding है इसको न्यूट्रल power supply यहाँ से मिल रहा है और फेज सप्लाई यहाँ से capacitor से होते हुए आ रहा है, यानी कि जो हमारा starting winding है इससे भी magnetic field जनरेट होगा, लेकिन starting winding का जो magnetic field होगा इसमें थोड़ा सा चेंजेस होगा। यानी कि running winding का जो magnetic field है और जो starting winding का magnetic field है इसका जो एम्पलीट्यूड होता है वो अलग-अलग होता है, जिस कारण से दो अलग-अलग टाइप का magnetic field जनरेट होगा। अब यदि यहाँ पे दो अलग-अलग टाइप का magnetic field जनरेट होता है तो जो हमारा motor होगा ऑटोमेटिकली रन होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे जो starting capacitor है इसका काम क्या है समझ लेते हैं। देखिए हमारा जो running capacitor है motor को स्टार्ट तो कर देगा। यदि आपका motor के साथ में लोड कनेक्ट है, यानी कि हैवी लोड को यदि आप motor को चालू करना चाहते हो तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक और capacitor को कनेक्ट कर देते हैं। अब इस capacitor से जो power supply जाएगा इसको हम एक स्विच के साथ में कनेक्ट कर दिए, जिसको हम सेंट्रीफ्यूगल स्विच या फिर क्लच भी कहते हैं, और इससे जो power supply निकलेगा उसको हम ले जाके starting winding के साथ में कनेक्ट कर दिए। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये दोनों capacitor पैरेलल में कनेक्ट है, यानी कि यहाँ पे capacitor का वैल्यू और बढ़ जाएगा। तो इस कंडीशन में starting torque और ज़्यादा बनेगा, यानी कि motor को स्टार्ट करने के लिए ज़्यादा magnetic field बनेगा और जो हमारा motor है वो स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब जैसे ही motor हमारा स्टार्ट होगा इस motor के अंदर में जो हमारा क्लच लगा होता है वो रोटर के साथ कनेक्ट होता है, यानी कि जैसे ही हमारा रोटर रोटेट होना स्टार्ट करेगा क्लच जो होता है वो ओपन कर देगा, यानी कि capacitor से जो power supply आ रहा है वो केवल इस पॉइंट तक रहेगा, इस पॉइंट से आगे फ्लो नहीं हो पाएगा। तो इस कंडीशन में ये वाला capacitor बाईपास हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।